नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Indian Flying के इस वक्त की नई अपडेट में। आज के इस वीडियो में आप सभी लोग के साथ शेयर करने वाले हैं कि एयरलाइंस और ट्रैवल से कौन-कौन सी बड़ी अपडेट निकल कर सामने रही है। पहली बड़ी खबर की जानकारी यहां पर Thai Airways को लेकर सामने रही है। जो लोग भी थाईलैंड के लिए ट्रैवल करके जाना चाहते हैं उनके लिए काफ़ी अच्छी खबर सामने आ चुकी है, क्योंकि अब थाईलैंड की एयरलाइंस कंपनी Thai Airways भी भारत से अपनी फ़्लाइटों को चालू करने जा रही है। यहाँ पर Thai Airways ने जानकारी शेयर करी है कि वो भारत से एक सप्ताह में टोटल 35 फ़्लाइटों को ऑपरेट करेगी। एक और ख़बर यहाँ पर Air France एयरलाइंस कंपनी से सामने रही है। Air France जो कि मौजूदा समय में भी भारत में अपनी फ़्लाइटों को ऑपरेट कर रही है, इस समय Air France एक सप्ताह में टोटल 20 फ़्लाइटों को ऑपरेट कर रही है। यहाँ पर Air France ने बताया है कि वो अब अप्रैल महीने से अपनी फ़्लाइटों की संख्या बढ़ा रही है और एक सप्ताह में टोटल 30 फ़्लाइटें ऑपरेट करेगी। आपको बताना चाहेंगे कि Air France इस समय भारत के कई बड़े शहर जैसे कि दिल्ली, Mumbai, बेंगलुरु, चेन्नई, इन सभी जगहों से अपनी फ़्लाइटों को ऑपरेट करती है। यदि आप यूरोपियन देशों में ट्रैवल करना चाहते हैं तो Air France आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। फ्रेंड्स, एक और ख़बर यहाँ पर ओमान को लेकर सामने रही है। आपको बता दें कि गो फर्स्ट एयरलाइंस कंपनी अब ओमान के लिए अपनी फ़्लाइटों को चालू कर चुकी है। पूरे दो सालों के बाद अब गो फर्स्ट एयरलाइंस कंपनी फिर दोबारा से ओमान के लिए अपनी फ़्लाइटों को चालू करने जा रही है। यहाँ पर गो फर्स्ट एयरलाइंस कंपनी ने जानकारी शेयर करी है कि वो इन फ़्लाइटों को भारत के कई सारे शहरों से ऑपरेट करेगी। फ्रेंड्स, एक और ख़बर यहाँ पर इंडिगो को लेकर सामने आ रही है। आपको बताना चाहेंगे कि बेंगलुरु के एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर जिनका लगेज किसी और कस्टमर से एक्सचेंज हो गया था, उसको लेकर वो इंडिगो एयरलाइंस से लगातार बातचीत कर रहे थे कि उनके लगेज को ढूंढा जाए, लेकिन इंडिगो एयरलाइंस से इसके ऊपर कोई भी मदद नहीं मिलने के बाद इन्होंने इंडिगो एयरलाइंस की वेबसाइट को हैक करके खुद से ये पता लगाया है कि इनका लगेज किस कस्टमर से एक्सचेंज हुआ है, जिसको लेकर इन्होंने ट्विटर पर ट्वीट भी किया है। बाद में यहाँ पर इंडिगो एयरलाइंस ने इसके ऊपर क्लैरिफिकेशन देते हुए ये बोला है कि उनकी वेबसाइट पूरी तरीके से सुरक्षित है और किसी भी कस्टमर का कोई भी डेटा कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हुआ है। आपको बता दें कि ये जो खबर है इस समय काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है, क्योंकि कोई भी पैसेंजर्स किसी भी पैसेंजर्स का यदि डेटा जान सकता है तो ये एक काफ़ी बड़ी खबर है, जिसको लेकर बहुत सारे लोग इंडिगो से सवाल भी पूछ रहे हैं। फ्रेंड्स, अगली खबर यहाँ पर Mumbai और यूएस के बीच में फ़्लाइटों को लेकर जान लेते हैं। आपको बता दें कि Mumbai से इस समय बहुत सारे लोग यूएस के लिए ट्रैवल करके जाना चाहते हैं, लेकिन मौजूदा समय में केवल एयर इंडिया की ही तीन उड़ानें इस समय Mumbai से न्यूयॉर्क के लिए ऑपरेट की जा रही है। यहाँ पर कई सारे पैसेंजर्स की तरफ से डिमांड आ रही है कि एयर इंडिया को अपनी फ़्लाइटों की संख्या बढ़ानी चाहिए। इसके साथ साथ यहाँ पर यूएस की एयरलाइंस कंपनियों को भी अपनी फ़्लाइटें ऑपरेट करनी शुरू करनी चाहिए, लेकिन यहाँ पर रशिया यूक्रेन वॉर के कारण और इसके अलावा और भी दूसरे कारण हैं जिसके कारण अभी तक इस रूट पर फ़्लाइटें ऑपरेट नहीं हो पा रही है।
आपको बता दें कि कोरोना वायरस आने से पहले Mumbai और यूएस के बीच में एक सप्ताह में टोटल 21 फ़्लाइटें ऑपरेट होती थी, जो कि अब केवल तीन फ़्लाइटें ही ऑपरेट की जा रही है। सो फ्रेंड्स, आज की इन खबरों में फिलहाल इतना ही। ऐसी और खबरों को रेगुलर बेसिस पर जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट समय पर मिलती रहे।